Hello everyone, welcome to Poonam's kitchen. आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ margarita pizza की रेसिपी। Margarita pizza तो बच्चों का बहुत ही फेवरेट होता है और इसे आज हम बनाएंगे बहुत ही इजी तरीके से। तो चलिए फटाफट से डोमिनो स्टाइल margherita pizza बनाना शुरू करते हैं। आज मैं यहाँ ले रही हूँ margherita pizza बनाने के लिए रेडीमेड बेस। आप चाहो तो यहाँ पर घर का बना बेस भी ले सकते हैं, उसकी लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, आप वहाँ जाकर देख सकते हैं। तो सबसे पहले हम इसके ऊपर लगा देंगे pizza पास्ता सॉस। तो यहाँ पर मैंने टू टेबलस्पून pizza सॉस लिया है और इसे हम अच्छे से स्प्रेड कर लेंगे। आप यहाँ पर pizza सॉस की जगह पर pizza टॉपिंग का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो चलिए अब हम इसके ऊपर अच्छे से pizza सॉस लगा देते हैं और अब हम इसके ऊपर लगा देंगे margherita pizza का सबसे मेन इंग्रेडिएंट जो कि है मोज़रेला चीज़। तो यहाँ पर मैं हाफ कप मोज़रेला चीज़ ले रही हूँ जो कि इस तरह से डाइज में है। आप चाहो तो यहाँ पर ग्रेटेड चीज़ या फिर प्रोसेस चीज़ का भी इस्तेमाल कर सकते हो। Margherita pizza में सिर्फ और सिर्फ चीज़ का ही फ्लेवर होता है, इसके अंदर हम कोई वेजिटेबल का इस्तेमाल नहीं करेंगे। इसके लिए हमें इसके अंदर डबल क्वांटिटी में चीज़ डालना होगा और इसी वजह से ये pizza बच्चों का फेवरेट होता है। अब हम इसके ऊपर डाल देंगे half teaspoon red chilli flakes. यहाँ मैं ले रही हूँ हाफ टी स्पून मिक्स हर्ब। आप चाहो तो मिक्स हर्ब की जगह पर ऑरिगेनो का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो यहाँ देखिए margherita pizza हमारा बेक होने के लिए तैयार है। तो आप चाहो तो इसे कढ़ाई में भी बेक कर सकते हो। मैं यहाँ ले रही हूँ इस माइक्रोवेव की प्लेट, उसके अंदर हम इसे बेक करेंगे। माइक्रोवेव में कर रही हूँ तो मैं यहाँ पर 10 मिनट बेक करूँगी। आप कढ़ाई में करेंगे तो आपको 15 टू 20 मिनट्स लग सकते हैं। तो यहाँ पर हम इसे रख देंगे माइक्रोवेव के अंदर। अब हम कर लेते हैं टाइम को सेट। तो सबसे पहले मैंने ग्रिल प्लस कन्वेंशन को प्रेस किया, फिर 180 डिग्री पर मैंने इसे प्रेस कर कर 10 मिनट के लिए इसे बेक करने के लिए रख दिया। तो यहाँ देखिए हमने इसे स्टार्ट कर दिया है और 10 मिनट के अंदर हमारा ये pizza बेक होकर तैयार हो जाएगा। माइक्रोवेव में करने की वजह से 180 डिग्री पर हमने इसे रखा है। आप कढ़ाई में इसे लो टू मीडियम फ्लेम पर ही रख सकते हैं। तो यहाँ देखिए 10 मिनट हो चुके हैं। अब हम pizza को निकाल लेते हैं। तो बहुत ही परफेक्टली हमारा pizza बेक होकर तैयार है। यहाँ पर देखिए ब्रेड के अंदर भी बहुत ही अच्छे से क्रंच आया है और यहाँ पर हम इसे काट लेते हैं स्लाइसेस में। तो ये लीजिए बिल्कुल डोमिनो स्टाइल margherita pizza हमारा बनकर तैयार है। बहुत ही परफेक्ट और बहुत ही कम समय में बनकर तैयार हो जाता है। तो कैसे लगी आपको हमारी margherita pizza की रेसिपी, हमें कमेंट्स कर कर ज़रूर बताना। अगर आपको हमारे रेसिपीज़ अच्छे लगते हैं तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें। तो यहाँ देखिए बहुत ही परफेक्टली ये कट चुका है। तो अब हम एक स्लाइस को हाथ में लेकर बताते हैं। आपको देखने से ही पता चलता होगा कि बिल्कुल ये मार्केट जैसा pizza हमारा घर पर बनकर तैयार है और वो भी बहुत ही कम समय के साथ। तो चलिए मिलते हैं इसी तरह एक नई रेसिपी के साथ। Thank you so much.